विधानसभा चुनाव 2023 में राजस्थान में रिकॉर्ड तोड़ मतदान हुआ। आजादी के बाद पहली बार मतदान का आंकड़ा पचहत्तर दशमलव चार पाँच फीसदी पहुंचा है। सबसे बड़ी बात यह है कि पुरुष मतदाताओं के बजाय महिला मतदाताओं की भागीदारी ज्यादा रही। निर्वाचन विभाग के आंकड़ों के मुताबिक पुरुषों का मतदान प्रतिशत चौहत्तर दशमलव पाँच तीन रहा, जबकि महिलाओं का मतदान प्रतिशत चौहत्तर दशमलव सात दो का रहा। यानी महिलाओं ने दशमलव एक नौ फीसदी ज्यादा मतदान किया। एक सौ निन्यानवे सीटों पर हुए मतदान में तेईस सीटें ऐसी हैं जहां महिलाओं ने ज्यादा मतदान किया है। दूसरी तरफ हैरानी वाली बात यह भी है कि जिन विधानसभा सीटों पर बीजेपी और कांग्रेस से महिला प्रत्याशी आमने सामने हैं, वहां मतदान प्रतिशत पिछले चुनाव की तुलना में घटा है। राजस्थान विधानसभा चुनाव 2023 का परिणाम 3 दिसंबर को आना है। 25 नवंबर को हुए वोटिंग के बाद सभी प्रत्याशियों को इसी रिजल्ट वाले दिन का इंतजार है। इसी बीच प्रदेश की एक सौ निन्यानवे सीटों में से उन सभी सीटों की चर्चा हो रही है जहां महिला प्रत्याशियों ने आपस में चुनावी जंग लड़ी है। इसी जंग का एक मायूस कर देने वाला सच भी सामने आया। दरअसल ये वोटिंग परसेंटेज पिछले चुनाव से भी कम दर्ज हुआ है। भरतपुर जिले की कामा विधानसभा सीट पर भाजपा की ओर से नोक्षण चौधरी और कांग्रेस की ओर से जाहिदा खान ने चुनाव लड़ा। यहां पिछले चुनाव की तुलना में तीन दशमलव आठ एक फीसदी मतदान गिरा है। हिंडौना विधानसभा सीट से भाजपा की ओर से राजकुमारी जाटव और कांग्रेस की ओर से अनीता जाटव ने चुनाव लड़ा, जहां पिछले चुनाव की तुलना में छह दशमलव तीन नौ फीसदी कम मतदान हुआ। जोधपुर जिले की भोपालगढ़ विधानसभा सीट पर कांग्रेस की ओर से गीता बरकड़ और भाजपा की ओर से कमसा मेघवाल ने चुनाव लड़ा था, जहां पिछले चुनाव की तुलना में दो दशमलव छह सात फीसदी मतदान कम हुआ। वर्ष 2018 के विधानसभा चुनाव में यहां अड़सठ दशमलव सात दो फीसदी मतदान हुआ था, जबकि इस बार 2023 में छियासठ दशमलव शून्य पाँच फीसदी मतदान हुआ है।